हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? यह वीडियो सीए स्टूडेंट्स के लिए है जो नवंबर 2020 में एग्जाम देने वाले हैं। बाकी के स्टूडेंट्स भी ये वीडियो को देख सकते हैं। इस नोटिफिकेशन जो इंस्टीट्यूट ने इशू किया है, मेरा मानना है कि सभी स्टूडेंट्स ने ये नोटिफिकेशन ऑलरेडी देख लिया होगा, लेकिन एक जो बिगेस्ट मिस्टेक इस नोटिफिकेशन के निकल कर आ रही है उससे काफ़ी कंफ्यूजन फैल रहा है और मेरे पास भी बहुत सारे क्वेरीज आ रहे हैं। तो आइए शॉर्ट में इस बिगेस्ट कंफ्यूजन को समझते हैं, जो मिस्टेक जो नोटिफिकेशन से निकल कर आ रहा है, और मैं चाहूंगा कि इंस्टीट्यूट भी इस चीज को जल्दी से जल्दी करेक्ट करे। तो आइए एक बार शॉर्ट में नोटिफिकेशन समझ लें। नोटिफिकेशन आपके सामने है। पहला नोटिफिकेशन बिहार स्टूडेंट्स के लिए है जिनके कुछ एग्जाम्स पोस्टपोन हो गए हैं। 19, 21st, 23rd और 25th में कुछ एग्जाम्स होंगे, उसमें sfm के भी एग्जाम्स हैं। तो मैं इस डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आप डेफिनेटली यह देख लीजिएगा कौन-कौन से एग्जाम आपके पोस्टपोन हो गए हैं बिहार स्टूडेंट्स के लिए। सीए फाउंडेशन के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए सारे पैन इंडिया स्टूडेंट्स के लिए एग्जाम पोस्टपोन हो गए हैं कुछ दिनों के लिए। डेट है 19, 21st, 23rd and 25th of November 2020। अब है आपका ऑप्ट आउट स्कीम। आप कभी भी एग्जाम से ऑप्ट आउट कर सकते हैं, before the exam, during the exam, ठीक है, फाइन। अगर आपको कोविड के सिम्टम्स आते हैं या आपको लगता है कि आपको कोविड है तो आप कभी भी ऑप्ट आउट कर सकते हैं और उसके लिए कोई डॉक्टर का आपको प्रिस्क्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है। आप सेल्फ डिक्लेरेशन भी दे सकते हैं कि भैया मेरे को सिम्टम्स है, मैं ऑप्ट आउट कर रहा हूं, मैं अब नेक्स्ट अटेम्प्ट में एग्जाम दूंगा, ठीक है। तो यह एक ऑप्ट आउट स्कीम है। हाँ, यहाँ पर एक थोड़ी सी क्लेरिफिकेशन यहाँ पर इंस्टीट्यूट को इशू करनी होगी कि अगर मान लीजिए मैं 3 पेपर देता हूँ और फिर मैं ऑप्ट आउट करना चाहता हूँ, क्या वो 3 पेपर मेरे माने जाएंगे या नहीं माने जाएंगे? अभी के नोटिफिकेशन से ये लग रहा है कि वो नहीं माने जाएंगे, पूरा पूरा आपको पेपर फिर से नेक्स्ट अटेम्प्ट में देना होगा, ठीक है, फाइन। अब उन्होंने एसओपी निकाला है, कुछ प्रोसीज्योर्स निकाले हैं, वो प्रोसीज्योर्स आपके सामने हैं। आपके लिए क्या-क्या बातें ध्यान में रखने के लिए है वो कुछ इस तरह से है। आप सैनिटाइजर लेकर जा सकते हैं और आपको एग्जाम हॉल में कुछ पहले समय से पहले पहुंचना होगा, वो एडमिट कार्ड में मेंशन किया जाएगा। और आपको वहां पर वाटर बॉटल आप लेकर जा सकते हैं जो ट्रांसपेरेंट होना चाहिए। बाकी कैलकुलेटर्स एंड जो भी पेन और आपके जो सामान हैं जो एग्जाम्स में यूज होने हैं उसे आप कैरी करके जा सकते हैं। आपका टेम्परेचर नापा जाएगा और अगर टेम्परेचर सही नहीं आया, मतलब अगर वो एक लिमिट से एक्सीड हो जाता है तो आपको एग्जाम देने नहीं दिया जाएगा। हालांकि इसमें एक बात और है कि एग्जाम टाइम पे तो सबको टेम्परेचर आ ही जाता है। मेरा भी जब सीए का एग्जाम था तो मुझे ध्यान है कि मुझे बहुत ज़्यादा टेम्परेचर था, लेकिन उसी एग्जाम में मैं सीए बन के निकला।
लेकिन अब जो है वो है, आपको अपना पूरा ख्याल रखना है और बिल्कुल टेम्परेचर आने नहीं देना है, क्योंकि एग्जाम का ऐसा फोबिया होता है कि टेम्परेचर अपने आप आ जाता है। आपको कोविड नहीं भी है तब भी टेम्परेचर आ सकता है। इसमें यह होना चाहिए था कि कुछ रूम्स होने चाहिए थे अलग से, जहां पर इन तरह के स्टूडेंट्स को बैठाया जाता और एग्जाम कंप्लीट करवाया जाता। I hope अभी भी इस नोटिफिकेशन में हो सकता है इंस्टीट्यूट कुछ और क्लैरिफिकेशन दे। फाइन, तो अब जो बिगेस्ट कंफ्यूजन जो क्रिएट हो रहा है वो यह हो रहा है इस नोटिफिकेशन से, जहां पर लिखा हुआ है candidates are not allowed to take inside the examination hall bags, mobile phone, smart watch, written material, books, written material and books. जहां पर मैं इलेक्टिव पेपर का टीचर हूं, ca final में इलेक्टिव पेपर में यह गाइडलाइंस है कि आप बुक्स और मटेरियल्स को एग्जाम हॉल में लेकर जा सकते हैं। ca final में एक एग्जाम होता है जहां पर ये गाइडलाइंस होती है कि आप बुक्स एग्जाम में हॉल में लेकर जा सकते हैं, वो ओपन बुक एग्जाम होता है। क्योंकि एफएससीएम और रिस्क मैनेजमेंट के मेरे स्टूडेंट्स काफी यहां पर कंफ्यूज हो रहे हैं और काफी मुझे मैसेजेस कर रहे हैं। तो ये नोटिफिकेशन डेफिनेटली चेंज होगा और नहीं होता है तो आप मान के चलिए, आप प्लीज ये मत सोचिए कि अब आपको बुक्स कैरी करने का मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि आपने पूरी तैयारी as per open book exam की है और क्लासेस भी मैंने ओपन बुक एग्जाम्स के तरीके से ली है। तो यहाँ पे ये notification CA final elective paper के लिए एप्लीकेबल नहीं है, हालांकि इन्होंने लिखा नहीं है, इन्हें लिखना चाहिए। नहीं भी लिखते हैं तो आप ये मान के चलिए आप बुक्स और मटेरियल कैरी करके जरूर लेकर जाएं, ठीक है। तो यह बिगेस्ट मिस्टेक है मेरा मानना है, और डेफिनेटली इंस्टीट्यूट इसे करेक्ट करेगा। नहीं भी करता है तो आप बुक्स लेकर और मटेरियल लेकर इस एग्जाम में जा सकते हैं, जो जो मैंने आपको प्रोवाइड किया है, जो जो मैंने आपको कहा है। तो फ्रेंड्स, अंत में यही कहूंगा, अच्छे से एग्जाम्स दें, बिल्कुल पॉजिटिव रहें, नेगेटिविटी को दूर हटाएं, अपने प्रिकॉशंस को आपको खुद मेंटेन करके चलना पड़ेगा। It's a new normal, हमें इसके साथ जीना आना चाहिए। जितना हो सके मैक्सिमम अपना प्रिकॉशन मेंटेन करें, अपने हेल्थ का बिल्कुल ख्याल रखें। आप देखिएगा इन सब चीजों को आप अगर संभाल लेते हैं तो आप एग्जाम बहुत अच्छे से अपीयर करेंगे और बहुत अच्छे से आप क्लियर भी करेंगे। सब कुछ आपके हाथ में है, सब कुछ आपको करना है, आपको अपने सपनों को पूरा करना है, अपने टीचर्स, अपने पेरेंट्स का नाम रोशन करना है, उन्हें प्राउड फील करवाना है।
तो wish you all the best. जाते जाते इतना ही कहूंगा कि जिंदगी की असली उड़ान अभी बाकी है, जिंदगी के कई इम्तिहान अभी बाकी है, अभी तो नापी है मुट्ठी भर जमीन, सारा आसमान अभी बाकी है, बहुत आगे आपको जाना है। बस इस हडल को, इस एग्जाम के जो चैलेंज को, इसे एक्सेप्ट करें और बहुत अच्छे से अपीयर करें और फ्लाइंग कलर से रिजल्ट लेकर आएं और आप देखिएगा सब कुछ अच्छा हो जाना है, सब कुछ अच्छा हो जाएगा, ये वक्त भी गुजर जाएगा और अच्छे दिन जरूर आएंगे। Thank you so much.